वापस आएंगे अपने प्रोग्राम में और हमारे महमान हमें भी जॉइन कर चुके हैं इस वक्त बहुत ही खास महमान है और एक बड़े जबरदस्ट इशू पर हमें उनसे बात करने वाली हूँ आमिर इसमाईल साहब है जो के टॉरंटो बेस्ट लाइसेंस सिटिजन शिप वार इमिग्रेशन अडवाइजर है और उनके साथ उनकी मिसस मौझूद है अर्शी आमिर साहबा जो के टॉरंटो सेटलमेंट सर्विसेस की डारेक्टर हैं और ये वो लोग हैं के पाकिस्तानी ज जो के पहुंच जाते हैं और वहाँ जाके भी परिशान होते हैं उनकी परिशानी को ये लोग दूर करते हैं उनके लिए ब्लसिंग है इनको मैं अपने प्रोग्राम में खुशाम अदीद कहूंगी सबसे पहले मैं आमिर साहब आपकी तरफ आउंगी माशला बड़ा जबर डिले कराया जा रहा है ब East कराया जा रहा है बताये खानार सही रास्ता क्या है और लोगों को किस तरह गाइड करेंगे बहुत चुकर Hindu तो आपने मुझे अपने फरोग्राम में मिहां अम्लव किया जाफ इसको भी और बहुत ही मैया है पाकिस्तान में शच्रिया आप जाना दो चार मरतबह आता हूं पाकिस्तान इस दफ़ जर असा डिले के साथ कोविट की वज़ा से लेकिन जब मैं अब आया हूं तो मुझे मैसूस हो रहा है कि बहुत ज्यादा मश्रूम आउट हो गया है यह आपको अपनी रिसर्च करनी चाहिए गुर्मिट ऑफ कैनडा की वेब कि आप यह यह आप यह आप यह करें और वहां से जो मुझे इस जो इस फिर एक रॉट करें या तो फुर्ण फ़राइग कीजिए या पिर जो मनजुर्छ रॉड़ा लोग हैं उनसे बात कीजिये हो यकिन आपको कैनड़ा में मिलेंगे पाकिस्तान में शायद नमें में होते हैं और बहुत जल्दी लोगों की बातों में भी आ जाते हैं मुख्तलिफ हर्बे इस्तिमाल करते हैं यह लाइसेंस लोग पाकिस्तान में रहते हुए हम उनको किस तर अप्रोच कर सकते हैं क्योंकि गर्मेंट ऑफ कैनडा की बात हो रही है अगर या फिर किसी भी गर्मेंट किया बात करें जरनरली में बात कर रहा हुए हैं जहां पर के इमिग्रेशन के कवाने के माहरीन मौजूद हैं तो वो बेशसर तो वहीं पाए जाएंगे एक तो यह बात है दूसरा उनकी मैय को चेक करना चाहिए और फिर उनसे ख़दमाद लेनी चाहिए बनिजबत इसके कि आप किसी भी एक्स वाइजएट को उसके आफिस में जाएं बड़ा अच्छा खुबसूरत आफिस बनाया है सोपे इचे रखे हुए हैं जबरदस स्टाफ रखाव हैं लगता ही है कि आप बस एमबेसी में दाखिल हुए और आपका वीजा बिलकुल च्छपा है और तयार होने वाले तो यह चीज़े जो जाहरी तो आपके बोग का कवर पेज नहीं देखना बोग को अंदर से भी अच्छे तरीके से देखने हैं वरना आपके पैसे जाया हो सकते हैं अच्छा अर अच्छे सर्विस समझें कि अपने सब लोगों को देने देते हैं कि जो है वो वहां आएं उंको सैटिलमेंट की सारी सहोलते हम लोग प्रोवाइट करते हैं एरपूट पिक अप नो Playक के लेके उंके मुट फका जो आ हैं जैसे license के बारे में, रहाइश का जो मसला होता है, उसका मसले के बारे में और जो है, schooling जो सबसे बड़ा यहाँ issue है पाकिस्तान में, उसके बारे में और भी जित्ते भी problems हैं, या जित्ते भी bank accounts का मसला है या sin card बनवाना है, ये जित्ते भी वहाँ के cards बनने हैं, हम उस सब के बारे में उनकी information देते हैं और जहां तक उनकी मदद कर सकते हैं, हम करते हैं ताकि उनको वहाँद आकर जो है, वो कमी महसूस ना हूँ, कि हम कहा आ गए, किस नई जगा आ गए पैसे जमा करवा चुके हैं, उनको वेटिंग पर रखा जा रहा है, अब उनको अपना status वालूम करने के लिए कहां रुजू करना पड़ेगा, और दूसरा ये भी बताएगा कि अब 1.4 मिलियन, 1.5 मिलियन इतने पैसे लोग देते हैं, उनके लिए आपके पास क्या मैसेज है, आप क्या कहेंगे? देखिए सब, पहले तो जो फीस होनी चाहिए, किसी भी consultant की वो मनासी भी होनी चाहिए, अगर आप इतने पैसे दे रहे हैं तो फिर आपको शायबा होना शुरू हो जाए कि भाई इतने पैसे क्यों दिये जाए, अगर आप qualify नहीं करते हैं और आपको कोई सब्स बाग से, हमारे पड़ुसी मुल्क के अंदर regulation है, consulting के मामले में, और उन्होंने government of Canada, government of UK, Australia, जहां-जहां लोग रुजहान है, लोगों के जाने का, उनके साथ राप्ते करके, regulate, regulate करने का मतलब यह है ना, कि आम अवाम के पैसे जाया ना हो, आवाम जो public है, होता ही यह है, कि आपक आपको सही जवाब नहीं दे रहा है, तो अगर तो वो license advisor है, तो वो उसकी रसाई है, मतलब आपने उसको authorize की है, government of Canada, government of UK, government of US से उसे बात करेगी, लेकिन अगर आपने किसी SEO को hire कर लिए, जो पाकिस्तान में बैठा है, पाकिस्तानी है, license भी नहीं है, उसने तो अपना न अब उनको आप क्या encourage करेंगे और उनके लिए आपका message क्या है, आप दोनों का पहले, आमिर साब बताएगे, पर मैं अच्छी से भी बूच हो, आपको यह देखना है कि आपका target क्या है, आपका target अगर बच्चों की तालीम है, और अपने आपको ग्रूम करना है, कुछ मवा को बात कर लें, अपना research करें, खुद भी apply करें, तो research करके apply करें, और इंशालला कामियाबी होगी आपको और बेतर होगा, जी अर्शी, जो लोग भी वहाँ जाना चाहते हैं, मैं तो उनसे को हूँगी कि बिल्कुल panic में नी आए, Canada is a multi-culture country, so उससे यह होता है कि आप घब होते हैं, तो हम हैं वहाँ आपकी help करने के लिए, यह हमारी services का हिस्सा है, और जो है, हम आपकी हर तरीके से मदद करेंगे, अच्छा कि यह आपकी free services है, आपको charge नहीं करते हैं, यह हमारी services का हिस्सा है, basically जब हम represent करते हैं किसी client को, चोली दामन का साथ हो जाता है, और उसक उनके पजीराई करना या उनको साथ देना या उनको गाइडलाइन देना, वह उसमें हमको charge नहीं करते हैं, रिप्रेजेंट करने के लिए, नैशली हम कुछ फीज देगे हैं, वह लोग जो कि आपकी भी बात सुन रही हैं, आपसे राप्ता करना चाहते हैं, इस प्रोग्र कि रिस लेकर किसी का 15 साल का तजरबा है, किसी का 20 साल का तजरबा है, तो वह भेकार यहां पर आप बाता, आप जाना कैनाडा चाहते हैं, तो आप चनिडियन से बात करें और मेरे जैसे-टैसे हैं कैनडा में, उनको अप्रोच करें, हमारा वेबसाइट के लिए मौधा मार के बारे में बड़ा जरूरी है चले बहुत जबरदस्त बड़ा ही जबरदस्त कौज है जिसके लिए आप यहां पर काम करें उनके बेश्टर रहसे लोग हैं जो के बाहर जाना भी जाते हैं और परेशान भी हैं उन्हें क्यों गाइड करने वाला नहीं है और जो वहां पहु अलाह आपिस